C.E.N. News देश प्रदेश की ताज़ा तरीन खबों के लिए C.E.N. News को सब्सक्राइब करें और रहें पल-पल की खबर से हर पल बाखबर व्रिंदावन के प्रख्यात कथावाचक देवकी नंदन ठाकूर महराज इन दिनों मधवन में राधिकान नाचे भजन की इस लाइन पर पॉर्ण स्टार सनी लियोनी के श्लील डांस की वज़ा से क्रोध में है विश्वशांती सेवा समीती द्वारा मुंबई में आयोजेत श्रीमत भागवत कथा के आयोजन के दौरान आत करते हुए हिंदुत वाधी पार्टियों से तीखे सवाल पूछे है कथा वाचक देवकी नंदन ठाकुर महराज ने भाजपा और शिपसेना जैसी किसी भी हिंदुत पार्टि का नाम लिये बिना कहा हमारी राधा कृष्ण का अपमान होने पर राजलेतिक पार्टियां चुप क्यों रहती है यदि आप हिंदुत पर काम करते हैं तो राधारानी का अपमान होने पर आपको आवाज उठाना चाहिए एक पौर्ण इस्टा जिसका पिछला चरित्र अशलिलता से भरा है वह राधारानी का नाम लेकर तांग दिखा कर और अशलील हाव हाव कर आपति जनक धंग से डांस करती है और समूचा हिंदु समाज चुप चाप बैठा रहता है यह सही नहीं है उन्होंने सवालिया लहजे में कहा यदि ऐसा ही अशलील डांस किसी मुसलिम या इसाई धर्म के पर सिद देवी देवता के नाम पर हुआ होता तो क्या वह समूदाई चुप बैठा होता यदि हम हिंदु है तो हमारे धर्म देवी देवताओं के सम्मान के रक्षा सुरक्षा करना ही राष्ट की रक्षा है उन्होंने कहा कि राधा जी का नाम लेकर एक भजन पर अशलील डांस कराया जा रहा है या बहुत ही शन की बात है इस गाने में हमारी किशोरी जी राधा जी और किशने जी का नाम लिया जा रहा है वह टांग दिखा कर अशलील डांस कर रही है लोगों में जमीर बचा है या मर गया है या सवाल उठाते हुए उन्होंने कहा कि क्याल लोगों के भीतर हिंदु तुब जिन्दा है या नहीं झाल